नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, बंगाल में पंचायत चुनावों में वोटिंग चल रही है और इस वोटिंग के दौरान कई जगह पर हिंसा देखने को मिल रही है, जगह-जगह बमबाजी देखने को मिल रही है, गोलीबारी की घटना सामने आई है और अब ये खबर सामने आई है कि बमबाजी में TMC कार्यकर्ता की मौत हो गई। 24 परगना के बसंती इलाके में बमबाजी की घटना देखने को मिली है। बताया जा रहा है बसंती इलाके में वोट देने के लिए लाइन में खड़े अनीसुर नाम के TMC कार्यकर्ता की मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक अचानक से वहां बमबाजी शुरू हुई, जिसमें अनीसुर गंभीर रूप से घायल हुआ और बाद में उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। तो पश्चिम बंगाल में आज पंचायत चुनाव हो रहे हैं। सुबह से ही जैसे ही वोटिंग शुरू हुई है, पश्चिम बंगाल के अलग-अलग इलाकों में लगातार हिंसा, गोलीबारी, बैलेट भागने की, बैलेट लूटने की खबरें सामने आ रही हैं। ये तस्वीर देखिए, इस तस्वीर से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से वहां पर वोटिंग के दौरान हिंसा देखने को मिल रही है। पोलिंग बूथ से बैलेट बॉक्स लेकर भागता हुआ एक शख्स भी नजर आया। यह हैरान करने वाली तस्वीर भी पश्चिम बंगाल से सामने आई है। तस्वीरें देखिए किस तरह से एक नौजवान बैलेट बॉक्स हाथों में लेकर भागता हुआ नजर आ रहा है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पंचायत चुनावों में कितनी निष्पक्ष वोटिंग हो रही होगी, सुरक्षा कितनी चाक चौबंद होगी, वहां पे कितना खौफ होगा बदमाशों में, लुटेरों में कि वो बैलेट बॉक्स को लूटते हुए बेखौफ होकर वहां से भागते हुए नजर आ रहे हैं। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर कूच बिहार की है, जहां पर एक नौजवान हाथों में बैलेट बॉक्स लेते हुए भागता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी तस्वीर मालदा की देखिए, वहां पे मालदा में किस तरह से देखिए एक शख्स, ये देखिए हाथों में बैलेट बॉक्स सरेआम लेके घूम रहा है मतदान केंद्र के बाहर, बैलेट बॉक्स उसके हाथ में है। कुछ लोग उस बैलेट बॉक्स को छीनने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बाद ये शख्स सरेआम इस बैलेट बॉक्स को लेते हुए कहीं आगे फरार हो जाता है। तो पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनावों में एक तरफ बमबाजी देखने को मिल रही है, दूसरी तरफ गोलीबारी देखने को मिल रही है। और ये जो तस्वीर टीवी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, जहां पर एक नौजवान, एक शख्स हाथों में बैलेट बॉक्स लेते हुए उसे लूट कर फरार होता हुआ साफ तौर से नजर आ रहा है। तो पश्चिम बंगाल में जब भी चुनाव होते हैं, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो, चाहे वो विधानसभा चुनाव हो, और अब जब पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव हो रहे हैं तो वही तस्वीर देखने को मिल रही है जो हर चुनावों में देखने को मिलती है। हर चुनावों में हिंसा, आगजनी, तोड़फोड़ और बैलेट बॉक्स को लूटपाट की खबरें देखने को मिलती है। और ये पंचायत चुनावों का हाल है। इस तस्वीर से अंदाजा आप लगा सकते हैं कि पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव किस सुरक्षा के बीच में हो रहे हैं। पश्चिम बंगाल में जो पंचायत चुनाव हो रहे हैं वो कितने निष्पक्ष हैं। पंचायत चुनावों में लोगों की सुरक्षा का क्या हाल है, ये तस्वीरें अपने आप में गवाही दे रही हैं। कहने के लिए बहुत कुछ है ये तस्वीरें।
बंगाल में पंचायत चुनाव की वोटिंग के बीच हिंसा लगातार देखने को मिल रही है। मतदान के दौरान अब तक सात लोगों की मौत हो गई है। कूच बिहार, मालदा, मुर्शिदाबाद और नादिया में सात लोगों की मौत हुई है। तो कूच बिहार, मालदा, ये तमाम वो इलाके हैं जो हिंसा और संवेदनशील इलाके हैं और यहां से ये खबरें सामने आई है कि अभी तक मतदान के दौरान कुल सात लोगों की मौत हो गई है। कूच बिहार, मालदा, मुर्शिदाबाद, नदिया, ये वो इलाके हैं जहां पर लगातार हिंसा की खबरें सामने आ रही हैं। चलिए इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी मनोज पांडे का। मनोज, तस्वीरें जो हम देख रहे हैं वो वाकई में हैरान करने वाली है। कोई बैलेट बॉक्स लेकर भाग रहा है, कहीं पे बम फेंके जा रहे हैं, कहीं पे गोलीबारी की घटना सामने आ रही है। तो क्या माहौल आप ग्राउंड पे देख पा रहे हैं पंचायत चुनावों के दौरान?
देखिए, पंचायत चुनाव सुबह से जब यहाँ लोग अपने मत का प्रयोग करने निकले हैं उसके पहले से हिंसा की गतिविधियां साफ तौर पे देखी जा रही है। मुर्शिदाबाद में सबसे ज्यादा घटना देखा गया है। मुर्शिदाबाद में वहीं पे TMC और कांग्रेस जो सीपीएम समर्थक है आपस में भिड़े हैं और करीबन 200 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। आज की यदि हम बात करें पंचायत चुनाव में करीबन सात लोगों की जान चली गई है और किस तरह से देखें कि जो लोग मत का प्रयोग करते हैं उन्हें डरवाया धमकाया जा रहा है और वही स्थिति पश्चिम बंगाल के सभी जिलों का है। जिस तरह से देखें कूच बिहार के दिनहटा में वहां पे आरोप है कि जो बीजेपी का कर्मी था वहां पे किस तरह से पोलिंग बूथ पे वहां जो बैलेट बॉक्स है उसको लेके भागता हुआ नजर आ रहा है। और सुबह से ही देखें कि जो हम इस समय मौजूद है भांगड़ में, भांगड़ में लगातार यहाँ पे जो विपक्ष के लोगों से कहा जा रहा था कि केंद्रीय बलों की तैनातगी किया जाए, सीआरपीएफ के ज्यादा से ज्यादा, और वहीं पे कोलकाता हाई कोर्ट ने कहा था कि सभी पोलिंग बूथों पे चार सीआरपीएफ बल के जवान तैनात हो गए, लेकिन ज्यादातर हम लोगों ने भांगड़ में देखा है कि सिर्फ यहाँ पे देखे जो कोलकाता पुलिस के जो जवान है वही उन्हीं के नेतृत्व में पंचायत चुनाव हो रहा है। यह यहाँ पे सीआरपीएफ बल के एक भी जवान नहीं है, ज्यादातर ऐसे भांगड़ में कई पोलिंग बूथों पर भी देखा गया है। तो साफ तौर पर देखें कि हिंसा पश्चिम बंगाल में ये कोई पहला मामला नहीं है। 2018 में जब पंचायत चुनाव था तब भी ऐसी हिंसा देखा गया था, 2013 में भी हिंसा देखा गया था। और पंचायत चुनाव को लेकर देखें कि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस लगातार सड़कों पर जा रहे हैं, लोगों से अपील कर रहे हैं कि अपने मत का प्रयोग करें, शांतिपूर्ण ढंग से करें, लेकिन हिंसा न हो। साफ तौर पर देखिए हिंसा के करीबन अब तक 27 लोगों की जानें जा चुकी है और जिस तरह से पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के लेकर इस तरह की हिंसा होती है, देखिए अभी 2024 में पश्चिम पूरे देश में लोकसभा चुनाव है और इस बार पंचायत चुनाव 2023 पश्चिम बंगाल के लिए बेहद अहम रखता है, क्योंकि इस तरह से मिनी सेमी फाइनल के तौर पर इसे माना जाता है। ये ग्रामीण स्तर पर पंचायत चुनाव होता है, यहाँ पे जो गांव के लोग हैं ग्राम प्रधान को चुनते हैं और यहीं से पश्चिम बंगाल की देखिए राजनीति शुरू होती है। बंगाल की राजनीति देखिए अलग से यूपी बिहार से अलग होती है, क्योंकि यहाँ पे बूथ लेवल से शुरुआत होती है, क्लब लेवल की राजनीति शुरू होती है, क्लबों में लोग बैठते हैं और हर पार्टी का एक एक क्लब होता है, वहीं से संचालित किया जाता है कि जो ग्रामीण है कैसे करेंगे। तो ग्राम प्रधान का जो आज पंचायत चुनाव है बहुत अहम रखता है, विधानसभा हो या लोकसभा चुनाव के लिए। तो कह सकते हैं कि जब सामने 2024 लोकसभा चुनाव होने हैं, मुख्यमंत्री ममता
और मनोज, मनोज जो तस्वीरें हमने देखी हैं, मनोज जो तस्वीरें हमने देखी हैं, बैलेट बॉक्स लेकर सरेआम लोग भाग रहे हैं वहां पे, उसको लेकर प्रशासन का, चुनाव आयोग का क्या कहना है?
जी रवि, देखिए कि साफ तौर पे जिस तरह से आरोप लग रहा था कि बैलेट बॉक्स को लोगों में डर है, और इस समय देखिए कि किस तरह से लोग चाहते हैं कि वाकई शांति हो, इस तरह का किया जाए। बैलेट बॉक्स लेके भागे हैं वहां पे जो वहां वहां के जो पोलिंग एजेंट है, वहां के पोलिंग इंचार्ज है, बाकायदा उस बैलेट बॉक्स की खोज किया जा रहा है। प्रशासनिक लोग उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ये व्यक्ति लेके कहाँ गया है। और ऐसे कई घटनाएं हो रही है जहां पे देखिए कि सुबह में बीरभूम में इस तरह की घटना हुई, वहीं पे कूच बिहार में जहां पोलिंग बूथ था वहां पे आग लगा दिया गया, कई ऐसे बैलेट बॉक्सों को नुकसान किया गया। तो कह सकते हैं कि बंगाल में इस तरह का एक पूरा माहौल बना हुआ है, लेकिन इसको लेकर इस बार पूरी तरह से राज्यपाल सड़कों पर उतरे थे कि हिंसा न हो, और लेकिन हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रहा और लगातार हिंसा की गतिविधियां होती जा रही है। देखिए दोपहर का दो से दो दस का टाइम हो रहा है, लेकिन धीरे धीरे अभी भी जो लोग हैं अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। और साफ तौर के इस बार पंचायत चुनाव में ज्यादा से ज्यादा देखिए रवि, महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हम जितना देख रहे हैं कि सभी पोलिंग बूथों पे महिलाओं की संख्या सबसे ज्यादा है और वो पहुंच रही है। महिलाएं बड़ी साइलेंट है, जब महिलाएं साइलेंट होती है तो नतीजा कुछ अलग होता है और किस तरह का माहौल होता है वाकई इस बार पंचायत चुनाव में देखा जा रहा है।
ठीक है,
तो कह सकते हैं कि पंचायत चुनाव पूरी तरह से हिंसा है और छुटपुट घटना सभी जगह हो रही है, क्योंकि देखिए बम और गोलियां चल रही है, लोगों को डरवाया धमकाया जा रहा है और जिस पार्टी का जहां पे दबदबा है उस पार्टी के कार्यकर्ता वहां पे पूरी तरह से मजबूत है, विपक्ष को लोग वहां पे पहुंचने नहीं दे रहे। तो यही अमूमन पूरे बंगाल का हाल है। जी।
शुक्रिया मनोज तमाम जानकारी के लिए।